Balaji Vishwanath Maratha साम्राज्य के पहले पेशवा थे। जब मराठा साम्राज्य शिवाजी की मृत्यु के बाद कमज़ोर पड़ गया था, इन्होंने उस समय पेशवा की नींव रखकर मराठा साम्राज्य को नई शक्ति दी। छत्रपति शाहू के शासनकाल में इन्होंने गृह युद्धों को जीतकर मुगलों को अनेक बार परास्त किया। इसी वजह से इन्हें मराठा साम्राज्य का द्वितीय संस्थापक भी माना जाता है। उनके बाद उनके पुत्र पेशवा बाजीराव ने मराठा साम्राज्य को आधे भारत में फैला दिया था। Balaji Vishwanath का जन्म 1 जनवरी सोलह को महाराष्ट्र के वर्तमान रायगढ़ ज़िले के श्रीवर्धन में हुआ था। इनके पिता का नाम विश्वनाथ पंत भट्ट था। Balaji Vishwanath की पत्नी का नाम राधाबाई था। इनके दो बेटे और दो बेटियाँ थी। बाजीराव जो उनके पश्चात पेशवा बने और पुत्री का नाम भयूबाई और अनुबाई था। 1712 ईस्वी के मध्य Balaji Vishwanath ने पूना और दौलताबाद के सूबेदार के रूप में कार्य किया। इधर धनाजी जाधव की मृत्यु के बाद उनके पुत्र चंद्रसेन जाधव को छत्रपति शाहू ने सेनापति बनाया, परंतु चंद्रसेन जाधव का ताराबाई के प्रति झुकाव देखकर उसे सेनापति के पद से हटा दिया गया और Balaji Vishwanath को सेनापति बना दिया गया। सेनापति का पद छिन जाने से चंद्रसेन क्रोधित था और इसे अपना अपमान समझता था। इस फूट का फ़ायदा उठाकर ताराबाई ने चंद्रसेन एवं कान्होजी आंकड़े के साथ मिलकर छत्रपति शाहू एवं उसके पेशवा भैरव पंत पिंगले को कैद कर लिया। Balaji Vishwanath ने सफल कूटनीति के द्वारा छत्रपति शाहू एवं उनके पेशवा भैरव पंत पिंगले को ताराबाई की कैद से आज़ाद कराया, जिससे खुश होकर छत्रपति शाहू ने 1713 ईस्वी में बालाजी को अपना पेशवा बना दिया। इतिहास में थोड़ा पीछे चलने पर पता चलता है कि छत्रपति शिवाजी की मृत्यु के बाद उनके दो पुत्र sambhaji और rajaram मुगल साम्राज्य के खिलाफ लड़ते रहे। औरंगज़ेब ने सोलह में दक्कन में प्रवेश किया ताकि वो अनुभवहीन मराठा साम्राज्य का पतन कर सकें। इसीलिए अगले 21 वर्षों तक औरंगज़ेब लगातार दक्कन में मराठों के खिलाफ युद्ध करता रहा। छत्रपति शाहजी और उनके भाई rajaram की मौत के बाद rajaram की पत्नी ताराबाई ने मराठा साम्राज्य की बागडोर संभाली, क्योंकि उस वक्त sambhaji के पुत्र शाहू को मुगलों ने बहुत छोटी सी उम्र में ही बंदी बना लिया था। अट्ठासी वर्ष की उम्र में जब औरंगज़ेब मरा तो उसकी मौत के साथ ही मुगल सेना भी बिखर गई और मुगल साम्राज्य पर राजकुमार मुअज्जम को बहादुर शाह के साथ मुगल सिंहासन पर बैठा दिया गया। इसी के साथ औरंगज़ेब की मौत के बाद दक्कन के मुगल सेनापति ने शाहू को अपनी कैद से मुक्त कर दिया ताकि मराठों में सत्ता के लिए आपसी संघर्ष शुरू हो जाए और हुआ भी यही। छत्रपति शाहू और ताराबाई के बीच सत्ता के लिए संघर्ष शुरू हो गया। ताराबाई ने मराठा सेनापति धनाजी जाधव को शाहू पर आक्रमण करने का आदेश दे दिया। धनाजी जाधव और छत्रपति शाहू की सेना का पुणे में आमना सामना हुआ, लेकिन धनाजी जाधव ने छत्रपति शाहू पर आक्रमण करने के बजाय उन्हें मराठा साम्राज्य का सही उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। यह सब Balaji Vishwanath की कुटी के कारण संभव हो पाया। 1708 में छत्रपति शाहू का जब राज तिलक हुआ तब शाहू ने Balaji Vishwanath को मुतालिक बनाया और मराठा दरबार में जगह दी। कोल्हापुर में बालाजी और ताराबाई की सेना के बीच युद्ध हुआ, जिसमें बालाजी ने ताराबाई की सेना को हरा दिया। अब बालाजी ने rajaram की दूसरी पत्नी राजसवाई को उनके पुत्र sambhaji द्वितीय को कोल्हापुर के सिंहासन पर बैठाने के लिए उकसाया ताकि ताराबाई के पुत्र शिवाजी द्वितीय को सत्ता से हटाया जा सके। इसके साथ ही पूर्वी साहू के नेतृत्व में आ गया। इसके बाद छत्रपति साहू ने बालाजी की नेतृत्व शक्ति को देखते हुए पेशवा नियुक्त किया, जो वर्तमान में प्रधानमंत्री की तरह होता है। सिंहासन पर छत्रपति साहू ही बैठते थे, लेकिन युद्ध के लिए बालाजी अपनी सेना के साथ जाते थे। balaji vishwanath के प्रयासों और पुरुषार्थ से मराठा साम्राज्य अपने उसी गौरवपूर्ण पद को प्राप्त करने में सफल हुआ जैसा shivaji maharaj के समय प्रतिष्ठित था। उनकी इन सेवाओं का पुरस्कार देते हुए छत्रपति साहू ने उन्हें पेशवा के पद पर बिठाया था। छत्रपति साहू ने अब पेशवा का पद वंशानुगत कर दिया था। पेशवा पद के वंशानुगत हो जाने के कारण ही balaji vishwanath की मृत्यु के बाद उनके पुत्र बाजीराव प्रथम को पेशवा का पद दिया गया। 12 अप्रैल 1720 को मराठा साम्राज्य के इस महान नक्षत्र का देहांत हो गया। इन्होंने अपने जीवन में मराठा साम्राज्य के शीर्ष पद को सुशोभित किया। balaji vishwanath को 1713 में पेशवा की उपाधि दी गई थी। पेशवा balaji vishwanath ने 1719 में सैयद बंधुओं के कहने पर मुगल सम्राट से जो संधि की थी, उसमें पेशवा ने अपना पूर्ण राजनीतिक और कूटनीतिक कौशल दिखाया था, जिसके माध्यम से उन्होंने मुगलों की राजनीति में हस्तक्षेप करने का अधिकार मराठों के लिए प्राप्त कर लिया था। वास्तव में यह उनकी बहुत बड़ी कूटनीतिक सफलता थी, तभी तो इस संधि को सर रिचर्ड टेम्पल ने मराठा साम्राज्य का मैग्ना कार्टा कहा है।